Jai Guruji संगत जी, जगत पिता गुरुजी महाराज महाशिव जी के चरण कमलों में मेरा कोटि कोटि चरण स्पर्श और गुरुजी की प्यारी सभी संगत को मेरा नमस्कार। संगत जी, आज के सत्संग शुरू करने से पहले हम सभी गुरुजी का मंत्र जाप करेंगे। ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय, ओम नमः शिवाय, गुरुजी सदा सहाय। संगत जी, आज के सत्संग बहुत सुंदर है। संगत पे गुरुजी महाराज की असीम कृपा बरस रही है और गुरुजी महाराज नित नए चमत्कार अपनी संगत के जीवन में कर रहे हैं। संगत जी, सारे सत्संग आप अंत तक सुने, पूरा सुने, पूरी भक्ति भाव के साथ सुने और मुझे पूरा यकीन है कि गुरुजी महाराज की असीम कृपा आप सब पर भी बरस रही है और आगे भी बरसेगी। संगत जी, आज का पहला सत्संग हम एक अंकल का सुनेंगे और अंकल अपना नाम गुप्त रखना चाहते हैं। Jai Guruji, shukrana guruji, सारी संगत को Jai Guruji. ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय, ओम नमः शिवाय, गुरुजी सदा सहाय। संगत जी, ये मेरा पहला शुक्राना सत्संग है और कहा जाता है कि हमें अपनी यात्रा को गुरुजी के साथ जब से जुड़े हैं तब से शुरू करना चाहिए। संगत जी, मुझे गुरुजी के साथ जुड़े हुए अभी कुछ ही समय हुआ है। मैं गुरुजी के साथ 23 फरवरी 2024 से जुड़ा हूँ, जब मेरी माताजी ने मुझे गुरुजी के बारे में बताया। वैसे मैंने अपने घर में गुरुजी का स्वरूप अप्रैल 2023 में देखा था, जब मैं अपने पेरेंटल होम आया था और गुरुजी के उस स्वरूप को हमारी घर की सबसे छोटी बहू अपनी फ्रेंड के यहाँ से लाई थी। मुझे ऐसा लगता है संगत जी कि गुरुजी ने मेरी बाह 2006 या 2007 में ही थाम ली थी, जिसका अनुभव मुझे अब जाकर हो रहा है। आपको एक बहुत ही अद्भुत घटना शेयर करने जा रहा हूँ। 2006 की बात है संगत जी, मुझे शराब पीने की आदत थी और वह रविवार का दिन था। मैं शाम के समय अपनी शॉप पर था। वहाँ मैंने काम से फ्री होकर, क्योंकि उस दिन काम कम ही था तो मेरा दुकान में मन नहीं लग रहा था, तो सोचा दुकान बंद करके घर चला जाता हूँ। तभी ख्याल आया कि अभी तो आठ ही बज रहे हैं, थोड़ी देर घूमने के बाद घर चला जाऊंगा। कुछ दो साल पहले हमारे शहर में एक पब खुला था, तो मैंने सोचा वहाँ चलता हूँ। एक बार मन में आया, नहीं सीधे घर ही जाता हूँ। वह कहते हैं ना संगत जी कि हमारे अंदर से एक आवाज आती है अंतर्मन की। उस आवाज ने मुझे अवेयर भी कराया, परंतु जैसा कि होता यह है कि इस आवाज को हम आमतौर पर इग्नोर कर देते हैं। मैंने भी वही किया और पब में चला गया। संगत जी, वहाँ जाकर मैंने एक बियर मांगी और धीरे धीरे उसको खत्म किया। मैं वहाँ करीब एक घंटा रुका। सब लोग वहाँ नाच रहे थे, एंजॉय कर रहे थे, परंतु मैंने वहाँ बैठकर बियर पी। इसके बाद मैं अपने घर के लिए स्कूटर पर निकल गया। आप सोच रहे होंगे संगत जी कि मुझे नशा होगा और नशे की हालत में मैंने स्कूटर कैसे चलाया होगा। आप भी अपनी जगह सही सोच रहे हो, परंतु संगत जी अब सफाई क्या दूं। मैं जब अपने घर के रास्ते पर जा रहा था तो हमारे शहर में गांधी पार्क है। मैं जब उसके पास था, मुझे पीछे से एक कार वाले ने हॉर्न दिया। मैं जैसे ही उसको साइड देने के लिए अपने स्कूटर को लेफ्ट साइड में करने लगा, कार वाले ने लेफ्ट से ओवरटेक किया, जिससे कार ने मेरे स्कूटर को पीछे से टक्कर मार दी और मैं साइड में डिवाइडर पर जाकर अपने कंधे से टकरा गया और कुछ सेकंड्स के लिए मैं बेहोश हो गया। किसी ने मुझे उठाया, मेरे घर फोन किया, लेकिन जैसे ही मुझे होश आया मैं खड़ा हुआ और अपना स्कूटर उठाकर अपने घर के रास्ते पर चला गया, जो वहाँ से करीब डेढ़ किलोमीटर था। जैसे ही मैंने अपने घर जाने के लिए अपने शहर के घंटा घर को क्रॉस किया, मुझे तकलीफ तो हो रही थी, फिर भी मैं स्कूटर चलाकर जा रहा था। तभी मुझे ऐसा लगा जैसे कोई मेरी बगल में है। जैसे ही मैंने अपनी साइड में देखा तो मुझे सफेद चोला पहने एक आकृति से नजर आई और जैसे ही मैंने उस आकृति को देखा, उस आकृति ने मेरी बाजू पकड़ ली और मैंने अपनी चेतना खो दी। मैं सम्मोहित सा हो गया और स्कूटर चलता रहा, पर मुझे पता नहीं कि कब मेरा घर आ गया। और जैसे मैं अपने घर पर पहुंचा संगत जी, उस आकृति ने मेरा हाथ छोड़ दिया और संगत जी मैं अपने घर के गेट के बाहर गिर गया। लेकिन जब मैं गिरा तो उस समय मुझे बिल्कुल भी चोट नहीं लगी, क्योंकि उस आकृति ने मुझे बहुत ही आराम से छोड़ा। घर के गेट पर भाई और उसका फ्रेंड मुझे ही लेने के लिए जा रहे थे। किसी ने उनको फोन करके एक्सीडेंट के बारे में बता दिया था। संगत जी, ये सच है कि वह आकृति कोई और नहीं, हमारे प्यारे गुरुजी ही थे। ये मुझे अब जाकर एहसास हो रहा है, जब मैं अब हर उस पदार्थ से दूर हो गया हूँ जो इंसान को अपना गुलाम बना देते हैं। ये भी गुरुजी के ही आशीर्वाद से संभव हो पाया है। संगत जी, जल्द ही मैं और भी सत्संग शेयर करूंगा। संगत जी, मेरी लाइफ में बहुत सारे सत्संग हुए हैं और आज भी हो रहे हैं। संगत जी, अगर सत्संग शेयर करने में मुझसे कुछ भी गलती हो गई हो तो मुझे माफ करिएगा। गुरुजी महाराज का लख लख शुक्राना, उनकी असीम कृपा का लख लख शुक्राना। Jai Guruji, shukrana guruji. संगत जी, अगला सत्संग हम गुड़गांव से इकबाल सिंह अंकल का सुनेंगे। Jai Guruji, shukrana guruji. ओम नमः शिवाय, शिवजी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरुजी सदा सहाय। संगत जी, ये मेरा पहला सत्संग है। जिस तरह गुरुजी कहते हैं शुरू से शुरू करो। गुरुजी का पहला बुलावा मुझे 2015 में एक अंकल जी की तरफ से आया था। उस समय मेरी आंटी बहुत बीमार थी, पर किसी कारणवश मैं उस समय गुरुजी से जुड़ न सका। उस समय मेरी जिंदगी में बहुत उतार चढ़ाव आ रहे थे। मेरा छोटा बेटा 2020 में बहुत ज्यादा बीमार हो गया। उसका वजन बहुत गिर गया था। किसी भी डॉक्टर को उसकी इस हालत का पता नहीं लग पा रहा था। एक डॉक्टर ने बहुत सारे टेस्ट लिख कर दिए ताकि उसकी इस हालत का पता चल सके। उनमें से एक टेस्ट बहुत मुश्किल था। डॉक्टर के कहने के अनुसार हमने सारे टेस्ट करवा लिए और जब रिपोर्ट लेकर हम डॉक्टर को दिखाने गए तो डॉक्टर ने बोला, यह लैब वालों ने कोई और टेस्ट कर दिया है, यह वो टेस्ट नहीं है जो मैंने कहा था। हम वापस लैब गए तो उन्होंने कहा कि वो बिना किसी पैसे के टेस्ट दोबारा कर देंगे। परंतु संगत जी, मेरा बेटा बहुत कमजोर हो गया था और वह टेस्ट दोबारा नहीं करवा सकता था क्योंकि वह टेस्ट बहुत पेनफुल था। हम सारी रात मैं और मेरी आंटी गुरुजी से प्रार्थना करते रहे कि यह टेस्ट दोबारा ना हो, पर इस टेस्ट का करवाना भी जरूरी था। हम सुबह जैसे ही घर से निकले, घर के मोड़ पर ही हमारे आगे जो गाड़ी जा रही थी उसके पीछे जय गुरुजी लिखा था। हमें यह विश्वास हो गया कि गुरुजी हमारे साथ हैं, जो भी होगा हमारे बेटे की भलाई के लिए ही होगा। जब हम टेस्ट करवाने लगे तो उन्होंने कहा कि हमारी लैब के डायरेक्टर से एक बार मिल लो। मैं उनके रूम में गया तो उन्होंने कहा कि यह टेस्ट दोबारा करवाने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि उन्होंने जो डॉक्टर ने लिखा था उससे भी एडवांस टेस्ट कर दिया था और मेरे कहने पर उन्होंने डॉक्टर से बात कर ली और रिपोर्ट भी समझा दी। इस पर हम बहुत खुश हुए और गुरुजी का शुक्राना किया। शाम को हम जब डॉक्टर से मिलने गए तो उन्होंने बताया कि चिंता की कोई बात नहीं है, मेरा बेटा कुछ समय मेडिसिन खाएगा और ठीक हो जाएगा। और संगत जी ऐसा ही हुआ। शुक्राना शुक्राना मेरे गुरु पा, शुक्राना गुरुजी, लख लख शुक्राना गुरुजी, आपने मेरे बेटे को ब्लेस किया, कोटि कोटि शुक्राना। संगत जी हम बहुत समय से अपना घर बदलना चाहते थे, परंतु पुराने घर से उतनी रकम नहीं मिल पा रही थी ताकि हम नया घर ले सके। फरवरी 2021 में हमारे एक पड़ोसी ने अचानक से आकर हमारा घर खरीदना चाहा और वह रेट भी अच्छा दे रहे थे। हमने पुराना घर उसे बेच दिया और नया घर देखना शुरू कर दिया। हमने गुड़गांव में बहुत घर देखे, परंतु कोई बात नहीं बनी। फिर एक प्रॉपर्टी डीलर ने एक घर दिखाया। वह घर हमें देखते ही पसंद आ गया, क्योंकि जैसे हम घर में गए वहाँ गुरुजी का स्वरूप लगा था। हम समझ गए कि यह घर गुरुजी ने हमारे लिए ही चुना है। गुरुजी की कृपा से एक ही दिन में घर का सौदा भी हो गया। शुक्राना शुक्राना गुरुजी, अनंतम अनंतम शुक्राना। और संगत जी उस समय कोविड की सेकेंड वेव थी। हमने जल्दी जल्दी में नए घर में सारा सामान शिफ्ट किया। इसी दौरान हम सबको कोविड हो गया, जिससे मेरी आंटी का ऑक्सीजन लेवल बहुत गिर गया और उन्हें हॉस्पिटलाइज करवाना पड़ा। और गुरुजी की कृपा से वो तीन दिन में ही ठीक होकर घर आ गई। पर इसी दौरान मेरी माताजी का कोविड बहुत बिगड़ गया और वो हम सबको छोड़कर गुरुजी के चरणों में चली गई। ये बहुत ही बुरा समय था। बस एक बात की संतुष्टि है कि गुरुजी ने बिना किसी सफरिंग के उन्हें अपने पास बुला लिया। मेरी माताजी की बहुत इच्छा थी कि वो एक बार बड़े मंदिर जरूर जाए, परंतु लॉकडाउन की वजह से वो जा न सकी। जब कोविड खत्म हुआ तब जनवरी 2022 में गुरुजी का बुलावा आया और हम बड़े मंदिर गए। वहाँ जाकर लगा जैसे हम धरती पर स्वर्ग में आ गए हो। तब से गुरुजी की कृपा से हम हर सोमवार गुरुजी के मंदिर जाते हैं और यह सब गुरुजी ही करवा रहे हैं। बस गुरुजी इसी तरीके से हमें अपने चरणों से जोड़े रखें और इसी तरह अपने मंदिर में हमें बुलाते रहें। संगत जी एक और सत्संग है। मैं अपनी आंटी जी को करवा चौथ पे मेहंदी लगवाने ले गया। वहाँ बहुत लोग थे। मेरी नजर जमीन पर गई, वहाँ कुछ चमक रहा था। जब मैंने उसे उठाया तो गुरुजी का लॉकेट स्वरूप था। इस तरह से गुरुजी का पहला स्वरूप हमारे घर में आया, जो मैंने आज तक अपने पास संभाल कर रखा है और वो स्वरूप सदा मेरे साथ रहता है। गुरुजी के बहुत से सत्संग हैं। ऐसा लगता है कि रोज ही एक नया सत्संग होता है। इसी तरह एक दिन मैं सुबह उठा और मुझे चेस्ट में बहुत पेन था। मुझे भी हार्ट अटैक आया था, इसलिए मैं इस दर्द से परिचित था। मैं, मेरी आंटी और मेरा बेटा हम हॉस्पिटल गए। पूरे रास्ते हम मंत्र जाप करते रहे। मुझे दर्द बहुत था और मैं दर्द में भी गुरुजी का मंत्र जाप करता रहा। मेरा बेटा बिलिंग करवाने गया। मंत्र जाप करते करते ही मेरी हालत में सुधार आ गया, पर मेरा बेटा नहीं माना और उसने सारे टेस्ट करवाए। जब डॉक्टर को दिखाया तो उन्होंने कहा कि सब कुछ ठीक है और ये सब गुरुजी की ही कृपा से हुआ। मैं जानता हूँ कि वह फिर से हार्ट अटैक ही था। संगत जी मैं जब भी किसी परेशानी में होता हूँ, गुरुजी हमेशा मुझे उस परेशानी से निकाल देते हैं। मालिक की, गुरुजी महाराज की बड़ी कृपा है मुझ पर, मेरे परिवार पर। उनसे यही अरदास है कि गुरुजी महाराज के श्री चरणों में हम ऐसे ही बैठे रहें और उनकी कृपा मेरे पूरे परिवार पर बरसती रहे। गुरुजी का जब भी आशीर्वाद होगा मैं अपना अगला शुक्राना सत्संग जरूर करूंगा। Jai Guruji, shukrana guruji. ओम नमः शिवाय, शिवजी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरुजी सदा सहाय। संगत जी, अगला सत्संग हम मुंबई से रितिका आंटी का सुनेंगे। Jai Guruji, shukrana guruji. सारी संगत को Jai Guruji. ओम नमः शिवाय, शिवजी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरुजी सदा सहाय। संगत जी, मेरा नाम रितिका है, मैं मुंबई से हूँ और मैं अपना शुक्राना सत्संग शेयर करने जा रही हूँ। संगत जी, जून 2024 की ईएमआई के लिए मुझे 38,000 रुपीस कम पड़ रहे थे और हमने बहुत कोशिश की, बहुत बंदोबस्त करने की कोशिश की, कहीं से भी पैसा अरेंज नहीं हो पाया। फिर मेरे अंकल ने कहा कि बेटे को जो नया कैमरा दिलाया है वो सेल कर देते हैं। बड़े बेटे को जो कैमरा दिलाया था वो जनवरी 2024 में दिलाया था और जून में ईएमआई के लिए उसे बेचना पड़ रहा था। मैं और मेरे अंकल कैमरा बेचने के लिए बाइक पर निकल गए और संगत जी, मैं पूरे रास्ते मन ही मन गुरुजी से बातें करती हुई जा रही थी। मैंने गुरुजी महाराज से कहा कि गुरुजी, आप ऐसा क्यों होने दे रहे हो, मुझे बहुत बुरा लग रहा था। फिर उस वक्त एक गाड़ी के पीछे गुरुजी लिखा था। मैंने उसी वक्त गुरुजी महाराज से दिल में प्रेयर की, अरदास की कि गुरुजी, अगर आज 38,000 का अरेंजमेंट हो गया तो मैं शुक्राना सत्संग करूंगी। और आप मानोगे नहीं संगत जी, 5 मिनट या 10 मिनट में ही मेरी ननंद का फोन आया और कहा कि दीदी, कैमरा बेचने मत जाओ, फुरकान 40,000 देने के लिए मान गया है। संगत जी, फुरकान व्यक्ति जिसकी मैं बात कर रही हूँ, हमें ज्यादा नहीं कुछ वक्त से ही जानता था। ये वही इंसान है संगत जी जिसे मेरी ननद ने 60,000 पिछले महीने मई 2024 की ईएमआई के लिए मांगे थे, जो हम जून में भी रिटर्न नहीं कर पाए, क्योंकि संगत जी उस समय पैसों की तकलीफ बहुत ज्यादा थी और संगत जी हमारा बिजनेस बहुत स्लो चल रहा था। सच कहूँ तो हमारा बिजनेस नहीं के बराबर चल रहा था और आज भी संगत जी हमारे बिजनेस की वही प्रॉब्लम है। पर गुरुजी पर 100% ट्रस्ट है, भरोसा है कि जो भी होगा सब अच्छा होगा। जिस इंसान को हमने 60,000 रुपए रिटर्न नहीं किए, उस इंसान ने हमें दोबारा से 40,000 रुपए की हेल्प कर दी। ये हमारे लिए बहुत बड़ी बात है संगत जी। आज का कलयुग ऐसा है कि कोई अपना भी किसी को हेल्प नहीं करता और ये तो एक बाहर वाला था जिसको गुरुजी महाराज ने जरिया बनाकर हमारी मदद के लिए भेजा, यहाँ तक कि हमारा कैमरा सेल होने से बचाया और संगत जी हम टाइम पर ईएमआई पे कर सके। Jai Guruji, shukrana guruji, लख लख shukrana guruji. संगत जी, सत्संग सुनाने में अगर मुझसे कुछ भी गलती हो गई हो तो माफ कर दीजिएगा। मेरे लिए प्लीज गुरुजी से प्रेयर करना कि हमारा बिजनेस अच्छा चले। अभी मैं अपनी वाणी को यहीं विराम देती हूँ और गुरुजी महाराज की जब भी आज्ञा होगी मैं अपना अगला सत्संग जरूर शेयर करूंगी। Jai Guruji, shukrana guruji, लव you guruji. मेरी फैमिली को हमेशा ब्लेस करना और अपने चरण शरण में रखना। जिसने मुझे हेल्प किया है उन्हें भी ब्लेस करना, सारे गुरु परिवार को ब्लेस करना और जो आंटी मेरा सत्संग पढ़ रही हैं उन्हें भी ब्लेस करना।
Jai Guruji, shukrana guruji. Jai Guruji. Ritika aunty, आपका सत्संग बहुत अच्छा है। हम सभी गुरु परिवार के सदस्य गुरुजी महाराज से अरदास करते हैं कि उनकी कृपा आप पर बरसे और जल्द से जल्द आपके बिजनेस को नई तरक्की मिले, नई उपलब्धियां मिले और आपके घर की जो फाइनेंशियल कंडीशन है वो भी इम्प्रूव हो जाए। Jai Guruji, shukrana guruji. संगत जी, अगला सत्संग हम एक आंटी का सुनेंगे और आंटी अपना नाम गुप्त रखना चाहती हैं। आंटी ने अपना सत्संग हमें ईमेल के थ्रू सेंड किया है। Jai Guruji, shukrana guruji. सारी संगत को Jai Guruji. ओम नमः शिवाय, शिवजी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरुजी सदा सहाय। संगत जी, मेरा पहला शुक्राना सत्संग है। मुझे नहीं पता कि मैं गुरुजी से कब जुड़ी, पर गुरुजी ने अपने होने का एहसास हर पल दिया है। वैसे तो अभी कुछ ही वक्त हुआ है गुरुजी से जुड़े हुए, पर गुरुजी ने अपने होने का एहसास मुझे हर पल करवाया है और गुरुजी महाराज मुझे हमेशा अपने सत्संग सुनाते हैं। और संगत जी, मुझे गुरुजी महाराज ने तितली के रूप में और ओम के रूप में भी कई बार दर्शन दिए हैं। वैसे तो संगत जी, गुरुजी महाराज की महिमा बहुत है, अनंत है। हम इंसान उनकी महिमा क्या ही बोल सकते हैं। गुरुजी के होने का एहसास तो हम शब्दों में तो बोल ही नहीं सकते, पर फिर भी मैं कोशिश करूंगी उनका सत्संग करने की। संगत जी, हम तो मूढ़ बुद्धि हैं और पापी व्यक्ति हैं, इस कलयुग के व्यक्ति हैं और गुरुजी तो हमारे पालनहार हैं। हम तो सोच भी नहीं सकते कि गुरुजी हमें कैसे और किन किन लोगों से हमें बचाते रहते हैं। वो हमें इंडिकेशंस देते हैं और हमेशा अपने होने का एहसास भी देते हैं। गुरुजी महाराज के हमेशा मुझे मैसेजेस आते हैं, जैसे कुड़िए मैं तेरे साथ हूँ, तू फिक्र ना करी, तेरे गुरुपा तेरे साथ हैं और तेरे बेटे को ब्लेस किया है और तेरे अंकल जी को भी सही राह पर ला रहा हूँ, तेरा हर कष्ट काट रहा हूँ। ब्लैक मैजिक के भी मैसेजेस आते हैं संगत जी कि किसी ने ब्लैक मैजिक कर रखा है, पर तू फिक्र ना करी, तेरे गुरुपा तेरे साथ है। संगत जी, मैं गुरुजी महाराज को हर पल महसूस करती हूँ और मैं अपने बेटे को भी यही कहती हूँ कि गुरुजी का शुक्राना कर, गुरुजी तेरे साथ हैं। संगत जी, मेरे अंकल गुरुजी को ज्यादा नहीं मानते हैं, बट हाँ, मैं ज्यादा डिस्कस भी नहीं करती, इसलिए कहते हैं तू पागल हो गई है सब चीजों में। खैर, गुरुजी महाराज उन्हें भी सद्बुद्धि देंगे। गुरुजी ने मेरे कई काम बनाए हैं और कई काम बना रहे हैं। संगत जी, पता नहीं मेरे कर्म कितने बुरे होंगे कि उन्हें काटने में गुरुजी महाराज को कितना समय लग रहा है। बस संगत जी, सबसे बड़ा सुकून मुझे यही है कि मेरे गुरुपा मेरे साथ हैं और हमेशा अपनी ब्लेसिंग्स दे रहे हैं। shukrana guruji, shukrana guruji, love you guruji. गुरुपा सबका ख्याल रखते हैं, सबको उनके कष्टों से बचाते हैं और सबको ब्लेस करते हैं। संगत जी, हम ही हैं जो उनकी इन ब्लेसिंग्स को समझ नहीं पाते, क्योंकि हमें इतनी समझ होती ही नहीं है। संगत जी, मैं अपने सत्संग को विराम देना चाहती हूँ। गुरुजी की आज्ञा होगी तो मैं बहुत जल्दी अपना शुक्राना सत्संग जल्दी ही करूंगी। बस गुरुजी महाराज से यही अरदास करती हूँ कि आप सबको गुरुजी महाराज ब्लेस करें, खुशियाँ दें, सबको प्यार दें। गुरुपा हमें ऐसे ही अपना प्यार बरसाते रहें और हमारी टीना आंटी को बहुत सारा प्यार देना। गुरुजी की बहुत बहुत ब्लेसिंग्स जो हमारे सत्संग को शेयर करती हैं। टीना आंटी, आपको बहुत बहुत प्यार and thank you. Love you lot मेरे हम सब के गुरुपा। Jai Guruji, shukrana guruji.